इस वीडियो में हम लोग चैप्टर सिक्स का Worksheet 1 को सॉल्व करेंगे, जिसमें कि अलजेब्रा से रिलेटेड कुछ बेसिक क्वेश्चंस गिवन है। इससे पहले मैंने DAV class 6 के लिए जितने सारे वीडियोस बनाए हैं, SUBJECT वाइज सभी वीडियोस PLAYLIST में है, वहां से जाके सारे वीडियोस देख सकते हो। Worksheet 1 के सबसे पहले क्वेश्चन में हमें कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है और इसको हमें अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में लिखना है। जैसे कि यहाँ पे देखो, सबसे पहले यहाँ पे दिया है 5 मोर देन एक्स। इसका क्या मतलब हुआ कि x से 5 मोर, यानी कि x से 5 ज़्यादा। तो इसको हम लोग लिख देंगे x plus 5, यही तो हो गया ना, 5 मोर देन x। या इसको हम लोग उल्टा भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 5 प्लस एक्स, दोनों सही होगा इसमें। उसके बाद देखो नेक्स्ट दिया है 3 लेस देन y। 3 less than y का मतलब क्या हुआ कि y में से 3 कम, 3 लेस। तो हम लोग कैसे लिखेंगे y माइनस थ्री। बट इसको हम लोग उल्टा नहीं लिख सकते हैं, हमने पढ़ा था प्रॉपर्टीज़ में, सब्ट्रैक्शन का प्रॉपर्टीज़ में हम लोग y minus three is not equal to three minus y, ये हम लोग जानते हैं। अब देखो 2 टाइम्स z, इसका क्या मतलब हुआ कि 2 टाइम्स z, तो इसको हम लोग लिख देंगे 2 इंटू जेड या 2 मल्टीप्लाई z, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, सबको ध्यान से समझना। नेक्स्ट दिया है 1/3 ऑफ एक्स, तो 1/3 का मतलब क्या होता है 1/3, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं 1/3। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं, और x है ना यहाँ पे, तो x लिख देते हैं यहाँ पे। उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 1/3 एक्स। ये मल्टीप्लाई का सिंबल जो है हाइड हो जाता है, तो ये हो जाएगा 1/3 एक्स। और इसको हम लोग डायरेक्टली एक्स बाई थ्री भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हर टर्म्स को देखो कि हम लोग कैसे कैसे कन्वर्ट करके कितने तरह से लिख सकते हैं, वो भी दिमाग में रखो। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया है 4 more than sum of A and B, मतलब ए एंड बी के सम में से हमें 4 मोर कर देना है, 4 ज़्यादा कर देना है। तो यहाँ पे देखो इसका आंसर यहाँ साफ में लिख देते हैं, ए प्लस बी के सम में से हमें 4 मोर कर देना है, मतलब प्लस 4 कर देंगे इसमें, ठीक है। तो इस तरीके से स्टेटमेंट लिखेंगे। यहाँ पे पहले sum of A and B को हम लोग ब्रैकेट में इसीलिए लिखे क्योंकि हमें पहले सम और sum of A and B निकालना है, उसके बाद हमें 4 मोर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रैकेट का भी इंपॉर्टेंस है। उसी तरीके से 2 नंबर में भी बहुत सारा स्टेटमेंट गिवन है, तो एक एक करके इसको भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे दिया है x एडेड टू वाई, मतलब x जो है y में ऐड किया गया है, मतलब y प्लस एक्स, ठीक है। इसका उल्टा भी हम लोग लिख सकते हैं। उसके बाद m इंक्रीज्ड बाई 2, मतलब m में 2 इंक्रीज हुआ है, 2 बढ़ गया है, तो m में हम लोग 2 को इंक्रीज कर देते हैं, m प्लस 2 हो गया। नेक्स्ट है sum of x y and z, तीनों का सम है, तो यहाँ पे x y और z तीनों का हम लोग सम निकाल दिए। एक चीज़ देख लो यहाँ पे कि अगर तुम्हारा आदत है ऐसे करके x लिखने का तो वो अब मत करो, x ऐसे लिखा करो, क्योंकि अगर ऐसे लिखोगे x अलजेब्रा में और मल्टीप्लाई भी ऐसे दोगे तो टीचर कंफ्यूज हो जाएगा, एग्जामिनर कंफ्यूज हो जाएगा कि तुमने x लिखा है या मल्टीप्लाई का सिंबल दिया है। तो इसीलिए अब से अगर ऐसे x लिखते थे तो ऐसे मत लिखना, अब से ऐसे x लिखना, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा x plus y plus z, ये तो समझ गए। नेक्स्ट है two times p added to three times q, मतलब टू टाइम्स p हम लोग निकाल लेंगे और उसको ऐड कर देंगे थ्री टाइम्स q में। तो देखो टू टाइम्स p का मतलब क्या हुआ, टू पी, ठीक है, और उसको ऐड करना है तो बीच में प्लस, किसमें ऐड करना है, थ्री क्यू में, तो यहाँ पे थ्री टाइम्स क्यू मतलब थ्री क्यू। उसके बाद देखो दिया है one third of sum of A and B, मतलब ए एंड बी का जो भी सम होगा उसका वन थर्ड हमें निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं वन थर्ड ऑफ मतलब मल्टीप्लाई ऑफ किसका, sum of A and B, तो ए एंड बी का सम हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं। बट ऐसे डायरेक्टली लिख दोगे तो ये गलत हो जाएगा, हमें यहाँ पे ब्रैकेट देना पड़ेगा। ब्रैकेट क्यों देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे sum of A and B पहले हमें निकालना पड़ेगा, उसके बाद उसका वन थर्ड बोला गया है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे ए एंड बी को पहले प्रायोरिटी देने के लिए इसको ब्रैकेट में लिखेंगे और ये लिखना जरूरी भी है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया है फोर लेस देन एक्स, मतलब एक्स में से चार कम, फोर लेस, तो यहाँ पे एक्स में से हम लोग चार कम कर देते हैं, ठीक है, फोर माइनस करके। नेक्स्ट है एक्स लेस देन फोर, मतलब फोर में से एक्स लेस मतलब एक्स कम, तो फोर में से हम लोग एक्स को कम कर देंगे, माइनस कर देंगे, हटा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, फोर लेस देन एक्स, यहाँ पे क्या था, एक्स लेस देन फोर। तो यहाँ पे समझना पड़ेगा कि किसमें से किसको घटाना है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लिखना। उसके बाद यहाँ पे देखा लिखा है कि P taken away from twice Q, मतलब Q के दोगुने में से P को टेक अवे किया गया है, मतलब निकाल लिया गया है। तो वही चीज़ हम लोग करेंगे, Q का दुगुना, Q का ट्वाइस मतलब टू क्यू, उसमें से टेक अवे करना है मतलब निकाल लेना है P को, तो हम लोग टू क्यू माइनस पी इसको लिखेंगे। नेक्स्ट है three times x, three times x को तो डायरेक्टली थ्री एक्स लिखते हैं, हमने पढ़ा था फर्स्ट वाले वीडियो में। नेक्स्ट है one fifth of y added to x, one fifth तो निकालना है, वन बाई फाइव करना है, बट किसका, y एडेड टू एक्स का। तो पहले हम लोग y एडेड टू एक्स कर देते हैं और उसका वन बाई फाइव निकाल देते हैं, ठीक है, वन बाई फाइव। यहाँ पे मल्टीप्लाई का सिंबल दो या नहीं दो, बात बराबर है। उसके बाद five times of the sum of x and y, मतलब एक्स एंड वाई का सम निकाल के उसका फाइव टाइम्स कर देना है, तो हम लोग वही कर देते हैं, five times of x and y का सम, ठीक है, वही हमने कर दिया यहाँ पे। ब्रैकेट यहाँ पे देना बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ऐसे लिख दोगे फाइव एक्स प्लस वाई तो ये दूसरा दूसरा एक्सप्रेशन हो गया, इसका मतलब हो गया कि फाइव सिर्फ एक्स से गुना हो रहा है, वाई से गुना नहीं हो रहा है, तो ये गलत हो जाएगा।
उसके बाद देखो लिखा है ए डिवाइडेड बाई सिक्स, तो ये कैसे होगा, ए डिवाइडेड बाई सिक्स का मतलब हुआ ए बाई सिक्स, ठीक है, इसको ऐसे लिखेंगे। नेक्स्ट है quotient of x by five, मतलब x बाई फाइव का क्वोशेंट क्या होगा, यही तो क्वोशेंट हो जाएगा ना, जब डिवाइड करते तो हमें आंसर जो आता है कैंसिल आउट करने के बाद वो तो क्वोशेंट ही आता है ना, तो x बाई फाइव का क्वोशेंट यही हो जाएगा x बाई फाइव, ठीक है। उसके बाद दिया है half the sum of P and Q, मतलब P एंड Q का सम निकालेंगे और उसका हाफ कर देंगे। हाफ मतलब क्या आता है वन बाई टू, तो one by two of P and Q का सम, ठीक है, P प्लस Q। तो इस ऑफ के बदले में मल्टीप्लाई होगा, इसको यहाँ पे लिख देते हैं one by two multiply P plus Q, ये इसका हो जाएगा अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। उसके बाद देखो थ्री नंबर में हमें एक्सप्रेशन दे दिया गया है, बट हमें इसको स्टेटमेंट में लिखना है। जैसे कि x प्लस फाइव को हम लोग लिखेंगे फाइव मोर देन x, मतलब यहाँ पे क्या हुआ है अल्टीमेटली x में फाइव हमने मोर किया है, मतलब ऐड कर दिया है। उसी तरीके से y माइनस थ्री को हम लोग क्या करेंगे थ्री लेस देन y, वही चीज़ हमने यहाँ पे लिखा है थ्री लेस देन y। उसके बाद है टू बाई थ्री एक्स, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे two third, two by three मतलब क्या हुआ two third of x, x का ही टू थर्ड यहाँ पे लिखा गया है। नेक्स्ट है फोर जेड, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर टाइम्स जेड। उसके बाद दिया है एक्स बाई वाई, तो एक्स बाई वाई को हम लोग कैसे लिखेंगे, ऐसे भी लिख सकते हैं quotient of x by y, और ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक्स डिवाइडेड बाई वाई, ऐसे भी दो तरीके से हम लोग इसका स्टेटमेंट लिख सकते हैं। उसके बाद ये क्या है expression two A plus three B, मतलब ए को दो गुना कर दिया गया है और बी को तीन गुना कर दिया गया है और उसके बाद दोनों को ऐड कर दिया गया है। तो वही हम लोग लिखेंगे यहाँ पे twice of A added to thrice of B, ठीक है, मतलब दुगुना ए को तीन गुना बी को जोड़ दिया गया है, एडेड टू, ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे है। और इसको डिफरेंट तरीके से भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है वही सही आंसर होगा, परफेक्ट आंसर होगा। इसको हम लोग दूसरे तरीके से ऐसे भी लिख सकते हैं कि a multiplied by two and added to three multiplied by b, ऐसे भी हम लोग इसको लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जो है ये क्वेश्चन के साथ साथ रियल लाइफ एग्जाम्पल भी है कि हम लोग अलजेब्रा को रियल लाइफ में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखो बताया गया है कि there are thirty eight students in a class, एक क्लास कोई भी है जिसमें कि थर्टी एट स्टूडेंट्स है। If x more student join the class, अगर एक्स नंबर ऑफ स्टूडेंट बाहर से फिर से आ गए, how many student are there in the class now, अब क्लास में कितने स्टूडेंट हो गए ये पूछा गया है। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं प्रीवियसली, प्रीवियसली का मतलब हो गया पहले, तो यहाँ पे प्रीवियसली कितने स्टूडेंट थे, थर्टी एट स्टूडेंट, ठीक है, थर्टी एट स्टूडेंट पहले थे। तो यहाँ पे कितने फिर से आ गए, न्यू केम कितने हो गए, न्यू स्टूडेंट केम हो गया एक्स, ठीक है, एक्स मोर स्टूडेंट आए यहाँ पे। तो अब क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट इंक्रीज हो जाएगा, तो फाइनल नंबर क्या हो जाएगा, फाइनल नंबर ऑफ स्टूडेंट। तो फाइनल नंबर ऑफ स्टूडेंट क्या हो जाएगा, थर्टी एट प्लस एक्स। यही चीज़ तो हमें पूछा गया था। इस एक्स के जगह अगर कोई नंबर दिया रहता है, जैसे कि मान लो टेन स्टूडेंट्स आ गए, तो हम लोग यही करते हैं ना, थर्टी एट प्लस टेन कर देते हैं। बट यहाँ पे हमें नंबर की जगह पे लिटरल नंबर दिया गया, तो हमारा आंसर यही हो जाएगा थर्टी एट प्लस एक्स स्टूडेंट, ठीक है। इस तरीके से इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें बोला गया है कि three sides of a triangle are x centimetre, y centimetre and z centimetre. मतलब एक ट्रायंगल है कोई भी, उसका तीनों साइड का लेंथ दे दिया गया, ये लंबाई हो गया एक्स, ये लंबाई हो गया वाई और ये हो गया जेड, और तीनों जो लेंथ है सेंटीमीटर में है। उसके बाद बोला गया कि find the perimeter of the triangle. तो पेरीमीटर इसका बताना है। पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, हमने चैप्टर फिफ्टीन के फर्स्ट वीडियो में पढ़ा था कि पेरीमीटर का मतलब होता है outer length, total outer length. तो यहाँ से अगर यहाँ तक हमें पूरा नापना हो तो हम क्या करेंगे, सबको जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा perimeter will be equal to x plus y plus z. यही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। क्योंकि ये सब डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स है तो इसको हम लोग फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते हैं, यही इसका फाइनल आंसर रह जाएगा। और ये जो x तीनों को ऐड करने के बाद जो भी आंसर आएगा वो सी एम में रहेगा, क्योंकि हमें जो यहाँ पे क्वांटिटी दिया गया है ना वो सेंटीमीटर में दिया गया है। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं x plus y plus z, z यहाँ पे है और ब्रैकेट देके सी एम, मतलब सी एम तीनों का है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी बहुत ईजी है, इसको ध्यान से देखो। इसमें बोला गया है कि cost of one pen is eight rupees, find the cost of y pens. यहाँ पे कोई नंबर नहीं दिया गया कि फाइव पेन का कॉस्ट बताओ या सिक्स पेन का कॉस्ट बताओ, ऐसा कुछ नहीं बोला गया है। यहाँ पे बोल दिया गया है कि वाई पेन का कॉस्ट बताओ, वाई के जगह कोई भी नंबर हो सकता है। तो हम लोग जैसे बनाते थे वैसे ही बनाएंगे। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सिंस कॉस्ट ऑफ कितना पेन, वन पेन हमें गिवन है, one pen is equal to क्या हो जाएगा एट रुपीज़। सो कॉस्ट, यहाँ पे देयर फोर का सिंबल देंगे, कॉस्ट ऑफ वाई पेन क्या हो जाएगा, वाई पेन का cost eight rupees into y. जब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एट इंटू वाई क्या हो जाएगा, एट वाई हो जाएगा, एट वाई रुपीज़। यही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में बताया गया है कि Neha has seven more toffees than Megha. इसका मतलब ये हुआ कि नेहा के पास मेघा से सेवन टॉफीज ज़्यादा है, मतलब मेघा के पास अगर टेन टॉफी हुआ तो नेहा के पास कितना हो जाएगा, टेन प्लस सेवन, ठीक है। मेघा के पास अगर ट्वेल्व टॉफी हुआ तो इसके पास हो जाएगा ट्वेल्व प्लस सेवन, मतलब इसके पास जितना भी होगा उसमें सेवन ऐड हम कर देंगे। उसके बाद बताया गया कि if Megha has x toffees, मतलब यहाँ कोई नंबर हमें नहीं दिया गया है, एक लिटरल नंबर दे दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, उसी लिटरल नंबर में जो करना होगा करेंगे।
If Megha has x toffees how many toffees does Neha have, तो नेहा, नेहा के पास कितना टॉफ़ी हुआ, तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं जो हमें गिवन है। मेघा के पास हमें गिवन कितना है, एक्स टॉफ़ीज़, ठीक है, एक्स टॉफ़ी इसके पास है, तो इसके पास कितना हो जाएगा नेहा के पास, Neha will have x plus seven toffee. बस ये दो लाइन में इसका आंसर आ गया, इतना ही पूछा गया था। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वर्कशीट का, इसको ध्यान से समझना। इसमें बताया गया है कि Anshul is Z years old. Anshul का जो एज है अभी दे दिया गया है कितने साल का है, how old was he three years ago, तो वो ती-, तीन साल पहले कितने एज का रहा होगा। तो करेंट एज हम लोग लिख लेते हैं इसका, करेंट एज क्या हो जाएगा, करेंट एज ऑफ अंशुल, ठीक है, ये हो जाएगा जेड ईयर्स, ठीक है, जेड साल का है अभी। तो थ्री इयर्स बैक क्या हो जाएगा, थ्री इयर्स बैक उसका एज क्या हो जाएगा, उसका एज हो जाएगा जेड माइनस थ्री। जैसे कि हम लोग अगर मान लो तुम्हारा एज है फिफ्टीन ईयर्स, तो तीन साल पहले तुम्हारा एज क्या हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस थ्री। अगर मान लो तुम्हारा एज है सेवनटीन ईयर, तो तीन साल पहले क्या हो जाएगा, सेवनटीन माइनस थ्री। वही चीज़ हमने यहाँ पे किया है, Z minus three years is the final answer. तो इस तरह से हमने वर्कशीट वन के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आई होप जितना क्वेश्चन मैंने समझाया सब क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा, वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो, और अपने क्लासमेट के साथ शेयर कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।